गांधी के बारे में अगर बार बार कोई हारे, बार बार कोई हारे तो ब्रेक क्यों नहीं ले ले?
राहुल गांधी जी अध्यक्ष थे पिछली बार 2019 में, तो हम लोग 2018 में मध्य प्रदेश जीते थे, छत्तीसगढ़ जीते थे, राजस्थान जीते थे, तब तो किसी ने नहीं कहा उन्हें अंतर्राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिया, भाजपा का भी अध्यक्ष बना।
सवाल यह है कि राहुल गांधी फ्री में या कितने में अपनी ही पार्टी के लुटिया डुबो रहे हैं। और ये बात बिल्कुल सही है, राहुल गांधी ने बंटा धार कर दिया, बंटा धार। और सबसे घोर अन्याय अगर किसी ने किया है कांग्रेस पार्टी के साथ तो वो राहुल गांधी जी ने किया।
surendra rajput,
हमारे परिवार ने दो दो
मोहम्मद खान नहीं, नहीं, आरिफ मोहम्मद खान का नाम
surendra rajput,
शहादतें दी हैं और ये बेशरम
क्यों ला रहे हैं आप? नहीं, आप क्या, ये क्या बदतमीजी कर रहे हैं
नहीं नहीं नहीं,
लोग इस तरीके
आप?
एक, नहीं, नहीं,
की भाषा का इस्तेमाल
ये बदतमीजी ना कीजिए आप, बदतमीजी ना कीजिए आप।
एक, एक आरिफ मोहम्मद खान के बारे में बात करते हैं, पर वो shazia ilmi से उनका कोई संबंध है नहीं।
नहीं बात करें, हमारे राहुल गांधी के लिए ये लोग कह रहे हैं आतंकी है।
नहीं नहीं नहीं,
को बस के नीचे फेंक दिया क्योंकि वोट चाहिए थे All India Muslim Personal Law Board से। ये एक और प्रमाण मिल गया, एक और प्रमाण मिल गया मुझे। धन गांधी ने ठंटन गोपाल उनका किया और ठंटन गोपाल राजीव गांधी और राहुल गांधी और कांग्रेस का हो गया।
जय श्री राम भाइयों, तो स्वागत है आपके अपने चैनल Jalim Duniya में। तो आज की एक और डिबेट देखने वाला है बहुत ही शानदार, क्योंकि आज की डिबेट में बीजेपी के प्रवक्ता shazia ilmi और कांग्रेस के प्रवक्ता surendra rajput के बीच में काफ़ी तू-तू मैं मैं हो जाती है, क्योंकि डिबेट के दौरान shazia ilmi ने डायरेक्ट उनको बोल दिया है कि कहीं ना कहीं राहुल गांधी के तार आतंकवादियों से मिले हुए हैं। इसी पर surendra rajput भड़क उठे और दोनों के बीच में काफ़ी तू-तू मैं मैं हो गई। तो डिबेट आज की बड़ी मज़ेदार होने वाली है, तो आप प्लीज़ वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमें एक लाइक सब्सक्राइब comment ज़रूर कीजिए।
चलिए शुरू करते हैं।
कांग्रेस पार्टी के नेता राहुल गांधी एक साथ प्रशांत किशोर और स्मृति ईरानी के निशाने पर आ गए। पहले किसका जवाब देना चाहेंगे? पहले प्रशांत किशोर का दीजिए। वो कह रहे हैं ब्रेक ले लीजिए कुछ टाइम, हारे जा रहे हैं, हारे जा रहे हैं, फिर भी पार्टी को डुबोए जा रहे हैं।
भाई प्रशांत किशोर जी ने, आप बताइए मुझे, मैं प्रशांत को व्यक्तिगत रूप से जानता हूं, आज तक उसने फ्री में कभी किसी को सलाह नहीं दी, कभी भी। वो आदमी फ्री में काम ही नहीं करता। वो कहता मेरे किसी से संबंध नहीं है सिवाय मेरे संबंध इससे है।
किससे? इससे।
हाँ, इससे। तो वो फ्री में सलाह कैसे दे रहा है, किसके कहने से दे रहा है, उसको प्रशांत किशोर को इस चीज का पैसा कौन दे रहा है ये फ्री की सलाह देने का, ये मेरी प्रश्न है एक बात। और दूसरा, प्रशांत किशोर को आप मुझे बता दीजिए, हालांकि उस पर इतनी बात नहीं करनी चाहिए, एक पीआर कंपनी का हेड है, तो उस पीआर कंपनी के हेड के ऊपर बहुत ज्यादा समय ना गुजारते हुए हम सिर्फ इतना कहेंगे कि प्रशांत जी, आपने तो कहा था मध्य प्रदेश में कांग्रेस जीतेगी, हार गई। छत्तीसगढ़ में कहा था जीतेगी, हार गई। राजस्थान में कहा था एक तरफा चुनाव है, हमने कहा कि नहीं, मजबूती से लड़े। हिमाचल में कहा था बीजेपी जीतेगी, हार गई। तेलंगाना में कहा था कांग्रेस बुरी तरीके से हारेगी, जीत गए। कौन से बड़े रणनीतिकार हो भाई तुम? सबसे बड़ी बात कि फ्री में राय बांट, बांटे जा रहे हो, अपनी पॉलिटिकल पार्टी बनाए हो, पॉलिटिकल पार्टी से बिहार में चुनाव लड़ो, देश में चुनाव लड़ो, तुम्हें शुभकामनाएं। पैसा लेके चुनाव लड़ो, पैसा दे के चुनाव लड़ो, भाजपा के साथ, किसी के साथ, हमें नहीं पता, अगर हमें पता होता तो हम बोल देते, लेकिन वो फ्री में कोई काम नहीं करता, ये तय है जी।
खुलकर कहिए ना, कौन पैसा दे रहा है? ये प्रशांत किशोर पर तो आपने बहुत बोल लिया, गलत क्या कह रहे हैं वो राहुल गांधी के बारे में?
क्या
अगर बार बार कोई हारे, बार बार कोई हारे तो ब्रेक क्यों नहीं ले ले?
राहुल गांधी जी अध्यक्ष थे पिछली बार 2019 में, तो हम लोग 2018 में मध्य प्रदेश जीते थे, छत्तीसगढ़ जीते थे, राजस्थान जीते थे, तब तो किसी ने नहीं कहा उन्हें अंतर्राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दो या भाजपा का भी अध्यक्ष बना लो भाई।
अरे रुको जरा।
शाजिया, पहले प्रशांत किशोर पर जवाब दीजिए। 370 आपकी आने वाली है नहीं, तीन चार राज्यों में फायदा आपको जरूर होगा, पर आपका सपना पूरा नहीं होगा 370 का।
मानक जी नमस्कार, आदाब आप सबको। सबसे पहले तो मैं कहना चाहूंगी कि पता नहीं फ्री में खाट इनकी बिछाई है या हटाई है प्रशांत किशोर जी ने, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि राहुल गांधी फ्री में या कितने में अपनी ही पार्टी के लुटिया डुबो रहे हैं। मुझे तो ये जानना है।
क्या इसके लिए उन्होंने किसी से कुछ लिया है या फ्री में फोकट में ही काम कर रहे हैं? सोच रहे भी महात्मा गांधी भी चाहते थे कम से कम मैं महात्मा गांधी जी के नक्शे कदम चलूं और ख़त्म ही कर दूं पार्टी को, एक एनजीओ ही बना दूं, लोक सेवा संघ जिसका नाम दिया था।
पढ़ लिख के आया करें यार, ये इतनी बड़ी पत्रकार, ये ऐसी ऐसी फर्जी बातें कर रही है कि क्या
और दूसरी ज़रूरी बात, अब आप देखिए हमने सुनी इतनी बातें, बजाय उन पर गौर करने के कि उनमें क्या सच हो सकता है, कि कहते हैं ना अंग्रेजी में एलिफेंट इन द रूम, अब सब जानते हैं, सिर्फ कांग्रेसी ही नहीं दुनिया के लोग लोग जानते हैं कि कांग्रेस के कमरे में जो वॉर रूम है एक बहुत बड़ा हाथी है, पर आप सब देख रहे हैं लेकिन कोई बोल नहीं पा रहा।
गांधी ने कब पढ़ा?
मतलब कुछ आप, आपको सब जानते हैं क्या प्रॉब्लम है, और प्रशांत जी ने वही बात कह दी है तो बहुत बुरी बुरी लग गई है। उनके पैसे की, उनके टर्नओवर की, उनकी कंसल्टेंसी की, उनको लालची कहने की बात कही जा रही है। अब प्रशांत किशोर ने भाजपा के बारे में भी कहा है कि 370 शायद उनकी नहीं आएंगी, तो क्या हम उन पर आक्षेप लगा रहे हैं? क्या हम कह रहे हैं कि उन्होंने किसी से पैसे लिए हैं? तारीफ तो वो भाजपा की भी नहीं कर रहे, हमारे जो लक्ष्य है कह रहे हैं वहां तक नहीं पहुंच पाएंगे, तो क्या हम लोग ये कहेंगे उनके बारे में? तो ये इंसान कौन करता है? ये इंसान वही करता है जो इस तरह के आक्षेप लगाता है, कटाक्ष लगाता है, जिसके पास कोई तर्क ना हो, कोई तुक ना हो। और ये बात बिल्कुल सही है, राहुल गांधी ने बंटा धार कर दिया, बंटा धार। और सबसे घोर अन्याय अगर किसी ने किया है कांग्रेस पार्टी के साथ तो वो राहुल गांधी जी ने किया
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
है। सोचिए क्या पार्टी थी पुरानी सबसे, किस किस कहाँ तक ले आए उसे?
आप राहुल गांधी के पीछे शाजिया क्यों पड़े रहते हैं? मतलब यहां तक कि राहुल गांधी के आतंकियों से संबंध है, ये कैसा आरोप है?
आप बताइए पीएफआई के पीएफआई की क्या क्या पृष्ठभूमि है? एसडीपीआई किस पार्टी का पॉलिटिकल आउटफिट है? एसडीपीआई से किसने किसने हाथ मिलाया है? आप ये बताइए। केरल में क्या हो रहा है? आपको याद है लगातार एक बार श्रृंखलावार अगर आप देखेंगे, जिसने भी, चाहे वो शर्जील इमाम हो, चाहे वो कन्हैया हो, सबकी फिक्र करने वाला और पूरे टुकड़े टुकड़े गैंग के साथ खड़े होने वाला कौन शख्स है? अभी देखिए हाल में, अभी सुनिए सुनिए आखिरी बात, आखिरी बात, नेशनल कॉन्फ्रेंस ने भी हाथ मिलाया है।
भाई क्या ये सच नहीं है? जेपी नड्डा भी कह रहे हैं, जेपी नड्डा यहां तक कह रहे हैं जब राहुल गांधी वायनाड जाते हैं नॉमिनेशन भरने के लिए अपनी पार्टी का झंडा नहीं लगाते हैं, तिरंगा नहीं लगाते हैं वहां पर
नहीं नहीं मुझे बोलने दीजिए, मैं खत्म करना, मैं खत्म कर लूँ बात को। अभी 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 भी सुनने में आ रहा है कि नेशनल,
देखिए, स्मृति ईरानी की अगर हैसियत है, हिम्मत है और हौसला है तो हमारे आतंकवादियों से संबंधों का प्रमाण दे, और नहीं तो उस महिला को हम समय आने पर जेल भेजेंगे, पूरी तरीके से जेल भेजेंगे, समय बदलेगा और वो जेल जाएंगी, या तो वो पुख्ता प्रमाण दे।
पीएफआई के डर से।
पहली बात जो पीएफआई की उन्होंने बात करी, पीएफआई एक बैंड आतंकी संगठन है, उसका किसी भी राजनीतिक पार्टी से, हम तो बल्कि इवन हम आरोप लगा सकते हैं भारतीय जनता पार्टी के ऊपर, लेकिन नहीं लगाएंगे, क्योंकि पीएफआई को इन्होंने 2014 से लेकर के 2022 तक पाला पोसा और बड़ा किया और सुप्रीम कोर्ट में कहा कि नहीं, इनके खिलाफ हम कोई काम नहीं करेंगे, कोई बात नहीं करेंगे, क्योंकि ये सांस्कृतिक संगठन है। ये सुप्रीम कोर्ट में इनका भारतीय जनता पार्टी का हलफनामा है, लेकिन उसके बाद भी चूंकि देशद्रोही संगठन है वो उसको बैन किया गया है, हम बिल्कुल नहीं कहने वाले।
मैं जवाब दे दूं? अब मैं जवाब दे दूं? आपने बहुत टाइम दिया है इनको।
एक बात।
हाँ
आप
नंबर दो, नंबर दो, हम
शाजिया आ रहा हूं, उसके बाद आप ही को दूंगा जवाब, जवाब देने का मौका इसके बाद आपको
देखिए जब ये कहा
जिम्मेवारी से कहते हैं और शाजिया
दे रहा हूं, एक सेकंड आप।
जाता है कि
इल्मी से हम चुनौती देकर के कहते हैं, या तो shazia ilmi हमारे एसडीपीआई से हमने समझौता किया है या हमने कोई सपोर्ट लिया है, उसका प्रमाण दें, चाहे वो अपने आप प्रमाण दें और चाहे अपने चचा से प्रमाण लेकर के आए, क्या नाम वो जो आरिफ मोहम्मद खान बैठा हुआ जो इनको बता रहा है, झूठ बता रहा है, या तो उनका प्रमाण दें, क्योंकि हमने बहुत स्पष्ट कहा है कि एसडीपीआई से हमारा कोई लेना देना नहीं है।
देखिए तमीज से बात कीजिए, नहीं नहीं तमीज से बात कीजिए, तमीज से।
एक बात। और दूसरी बात, जो लोग राहुल गांधी के आतंक के बारे में, हमारे
मान, मानक जी, मानक जी मेरी
नहीं नहीं बिल्कुल, मैं
परिवार ने,
बदतमीजी नहीं नहीं
बिल्कुल नहीं, सुरेंद्र surendra
हमारे परिवार ने,
आप आरिफ मोहम्मद खान,
rajput,
हमारे परिवार ने दो दो
नहीं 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 आरिफ मोहम्मद खान का नाम
surendra rajput,
शहादतें दी हैं और ये बेशरम
क्यों ला रहे हैं आप? नहीं नहीं आप क्या, ये क्या बदतमीजी कर रहे हैं
नहीं नहीं नहीं
लोग इस तरीके की भाषा का
आप?
एक नहीं नहीं एक, एक मिनट, एक
इस्तेमाल करते हैं।
ये बदतमीजी ना कीजिए।
मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक सेकंड, बिल्कुल नहीं सुरेंद्र भाई नहीं, आप अगर आरिफ मोहम्मद खान के बारे में बात करते हैं और वो shazia ilmi से उनका कोई संबंध है, थोड़ी सी इज्जत से बात करें।
आप, आ, ये बदतमीजी ना कीजिए, बदतमीजी ना कीजिए आप, बदतमीजी ना कीजिए आप,
अरे क्यों नहीं बात करें?
नहीं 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 नहीं
हमारे राहुल गांधी के लिए ये लोग कह रहे हैं आतंकी है और हम आरिफ मोहम्मद खान को छोड़ दें।
इसीलिए करें वो।
आपके पास प्रमाण है कोई?
नहीं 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 नहीं, मैं ये कह रहा हूं बस थोड़ा
है कोई प्रमाण? आरिफ मोहम्मद खान को मैंने कौन सा गाली दी? आरिफ मोहम्मद खान को आरिफ मोहम्मद खान कहा।
आर नहीं नहीं, आरिफ मोहम्मद खान इलेक्शन लड़े, आरिफ मोहम्मद खान इलेक्शन लड़े, आप बताएं क्यों?
इलेक्शन लड़े या नहीं लड़े? आज की डेट में भारतीय जनता पार्टी का राज्यपाल है।
क्योंकि सुनिए, वो तो मैं बोल सकती हूँ, मानक जी, मानक जी मैं बोलूंगी नहीं,
और बताइए आपके पास क्या प्रमाण है राहुल गांधी आतंकी है? बताइए आपके पास क्या प्रमाण है?
ओके, शाजिया की बारी है अब।
मैं उठ के, मैं उठ के चली आऊंगी। आरिफ मोहम्मद खान ने इनकी पोल खोल दी है, इसीलिए परेशान है। शाह बानो केस पर जो धुलाई हुई है पूरे देश में आपकी, जिस तरह से आपको रामलला के दरवाजे मंदिर के खोलने पड़े, वो आरिफ मोहम्मद खान ने एक्सपोज किया है आपको, आपकी असलियत और आईना दिखाया है। वो शख्स है आरिफ मोहम्मद खान जिसने बताया है क्या होती है तुष्टिकरण की राजनीति, जिसके चलते आपने मुस्लिम महिलाओं को बस के नीचे फेंक दिया, अंधकार में फेंक दिया, क्योंकि वोट चाहिए थे All India Muslim Personal Law Board से। ये एक और प्रमाण मिल गया, एक और प्रमाण मिल गया मुझे, धन्यवाद, बहुत अच्छा पॉइंट आपने दिया। आरिफ मोहम्मद खान जैसे इंसानों से सोच कंपेयर भी नहीं कर सकते आप, दूर दूर तक सोच भी नहीं सकते वो कैसे लोग हैं। सुनिए, उसने जिसने इस्तीफा दिया सेक्युलरिज्म के लिए, मुस्लिम औरतों के लिए और तुष्टिकरण के खिलाफ, और तुष्टिकरण किसका, उन मौलवियों का जो कुरान के भी खिलाफ बात कर रहे थे, ताकि हमारी महिलाएं द रियल माइनॉरिटी, अल्पसंख्यकों में भी जो अल्पसंख्यक हैं, जो मुस्लिम बहन और बेटी है, उसकी फिक्र उनको थी, उसके, उसकी खिदमत के लिए, उसकी उसके हिफाजत के लिए जिन्होंने बोला, उसी को राजीव गांधी ने, नहीं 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 नहीं, उसी को राजीव गांधी ने, सुनिए, राजीव गांधी ने उनको ठंटन, नहीं नहीं बोल, खत्म करूंगी मैं बात को।
शाजिया, surendra rajput कह रहे हैं राहुल गांधी के आतंकियों से संबंध का सबूत दीजिए वरना स्मृति ईरानी को जेल भेजेंगे, कह रहे हैं ये।
राजीव गांधी ने ठंटन गोपाल उनका किया और ठंटन गोपाल राजीव गांधी और राहुल गांधी और कांग्रेस का हो गया।
वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो एक लाइक कीजिए, comment कीजिए और अगर आपको कांग्रेस के प्रवक्ता के बारे में अपनी कुछ राय रखनी है तो हमें comment सेक्शन में ज़रूर बताइए। हम आपसे जल्द मुलाकात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में।